अभी भी एक आप OVC का बयान मुझे बता सकते हैं जो ये कहा हो कि पाकिस्तान का जंडा नहीं फैराना चाहिए आईएसाई के साथ मत रहो लेकिन ये सब नहीं करेंगे ये भड़काओ भासन देंगे कि मुस्लिमों के साथ अत्याचार हो रहा है तो इन लोग को अपना दुक है वो भटक रहें अपने रास्ते से जिस ही साब से हिंसा भड़काने वाली बाते करते हैं जैसे इनके ही मंच पर भाई साथ में खड़ा हो कर बोलता है कि हमें 15 मिंट दे दो हम 15 मिंट में तो ये सब चीज आपको नहीं लगता है हिंसक बादी और आपको RSS हिंसक बादी ल लेकिन आपको हजारों केसिस एक साल के अंदर में सत्रह हजार लब जिहाद को मामला अंजाम दिया जाता है और उस सत्रह हजार में से एक साल भी साधिया नहीं चलती और आधा से ज्यादा लड़कियों को काट करके फेक दिया जाता है उसके बाद मैं बता दू कि जितने वो 9 % मुस्लिम दूरा किया जाता है जितनी हथ्याय होती है उसमें इनली प्रशेंट मुस्लिम दूरा किया जाता है तो कया जै जाल देखी करने वाले को कि निर्दोष को दाल दिया तो यह ह़ड़ीं मतलब उनका जो है उनकी जो मानसिक जो है सोचने की चमता उस चमता से है वो एक तरफा जो सोचने की उनकी जो प्रिक्रिया है वो हमेशा रहेगा देखिए वो कुछ भी हो जाए आज जब हम जान रहे हैं कि 99.9% में मुसलिम लोग ये कर रहे हैं फिर भी हम धर्म डिसाइड नहीं कर पाते हैं कि आतंकवाद का धर्म क्या है 99% रेप जो है वो मुसलिम द्वारा किया जाता है फिर भी हम रेपिस्ट का धर्म डिसाइड नहीं कर पाते हैं आज हर एक आप जितने भी ये जो छोटे-छोटे जो मदरसे खुले हुए हैं जितने भी मदरसों में सोसन होत आज मतलब जो जो छोटे वच्चों का सोसन होता है 99% मदरसे में होता है और आप कहिएगा कि ये मतलब सोसन करने वालों का धर्म का पता नहीं है तो ये देखिए ये जितना हाथ इसमें ओवैसी जैसे नेताओं का है उतना ही हाथ सेकुलर गैंग का है जो इनके पीछे रहके जो अवैसी के सुर में सुर मिला करके ये उनके आवाज को बुलंद करने की जो प्रक्रिया चलाई जा रही है जो ये लेप्ठिस्ट लोग है जो उनके साथ एक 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 आप देखिएगा जब ये जो साम के टाइम में गाओं के साइड में गिद्दर बोलता है एक बार अविशी का कहने कि जितने भी मुस्लिम जेल में बंद हैं सारे निर्दोष हैं और बंद हैं जेल में और उनके उपर यातनाई हो रही हैं यातनाई सेह रहे हैं देखिए एक चीज बताईए इनका ये भारत के खाएंगे भारत का खाएंगे लेकिन ये हमेशा गाएंगे प अमेशा ये इनको सरिया कानून चाहिए तो अगर ये सरिया कानून के नजरिये से देखेंगे तो जाहिशी बात है इनको ये सब बेगुनाह लगेंगे ही जो जेल में बैठे हुए हैं मैं आपको बता दूँ कि जो इतने इतना बड़ा एक संविधान है भारत का तो इस संवि सरिया कानून के हिसाब से वो सब कुछ अच्छा लगेगा लेकिन जो जो डंड होगा भारतिय संविधान के तहट वो आपको जहलना पड़ेगा क्योंकि आप इस देश को जिस दिन अपना समझने लगेंगे आप इस देश के जिस दिन कानून का पालन करने लगेंगे तो ज चाहते हैं अपने यंग्स्टोर को भड़काना चाहते हैं वो ये उनको ये भासन देना चाहिए कि हां ये सब नहीं करना चाहिए जिससे देश में भाईचारा है आतंकवाद को पनपने नहीं देना चाहिए पाकिस्तान का जंडा मत पहराओ आईएसाई का जंडा मत पहराओ लेकिन कभी भी एक आप OVC का बयान मुझे बता सकते हैं, जो ये कहा हो कि पाकिस्तान का जंडा नहीं फैराना चाहिए, I.S.I. के साथ मत रहो, लेकिन ये सब नहीं करेंगे, ये भड़काओ भासन देंगे. सर, एक टाइम OVC बयान देते हैं कि भारत माता की जय बोलना ज़रूरी नहीं है, ठीक है, और एक तो ये बात आओ गई, और दूसरा जैसी किसी मुस्लिम पर अत्यचार होता है, तो तुरंट उठके आ जाते हैं, कुछ भी घटना ऐसी सामने आते हैं कि मुस्लिम के साथ ऐसा हो, उस पर तुरंट उठके आ जाते हैं, एक छोटे से बयान के लिए अगर इतना बड़ा दंगा होता है, तो वैसी जैसा आदमी चुपी साध लेता है, और वहीं पर जब कमले स्तिवारी की हत्या कर दी जाती है, कुछ मांसिक बिमार लोगों के बजह से, तो वो क्या करते हैं, उस पर डांस करते हुए नजर आते ह इनका जो दोगलापन है, वो साप साप दिखता है, कि ये अपने जो मांसिक बिचार धारा है इनका, जब तक ये चेंज नहीं करेंगे, तब तक इनके जो यूथ है, उनके यूथ में तब तक बदलाब नहीं आएगा, और तब तक ये उसी तरह से ये क्या चाहते हैं, कि इ इनके सुर में सुर मिला के हुआ करने से अच्छा है, कि जो मुस्लिम बर के जो यूवा है, उनको सही राह दिखाया जाए, उनको सही से गाइड किया, अब क्या कोई क्राइम करें तो कोट हिंदू मुस्लिम देखकर सजा दे उसको, और ओवीशी जी का कहना है कि RSS और BJP व यह अपने युवाओं को नहीं बोलते कि आप जिहाद के नाम पर किसी के हां बम फोड़ दो, आप जिहाद के लब जिहाद के नाम पर किसी हिंदू महिला को उठा करके उसको मार दो, तो यह यहाँ पर जो देखे, RSS के बारे में जितना यह लोग भरांतिया फैलाते हैं, आज तक देखिए हर जगह जहां कहीं फ्लोड आता है जहां पे यह समाजी कारे होता है वहां पे RSS पहुंच के काम करता है लेकिन यह लोग की जो मांसिक जो बिमारी है मैं कहूंगा वैसी जैसे लोगों की तो यह लोग क्या करते हैं कि सिर्फ अपना ही गलत मैसेज के नारे लगा जाएंगे और यह फिर लोग बोलेंगे कि लोग गाली न दे अरे आप एक ची दिखाओ आपके पाकिस्तान प्रेम साब साब जलगता है आरेसेस में वो ऐसा नहीं है बीजेपी में वो ऐसा नहीं है बीजेपी या आरेसेस कभी कोई गलत वो नहीं देता है बीजेपी या आरेसेस कभी भी समाजिक मुद्दे में वो खड़ा रहता है वहाँ पे चाहे आप तीन तलाक को ले ले वो आपके धरम की बात थी फिर भ मिला है कि अपना पूरा जीवन वो आपको दे देती थी और आपके एक बक्तब्य के कारण उनका जीवन नर्क बन जाता था तो BJP और RSS जो है इस देश का एक नीव है जो इस देश को संभाले हुआ है तो वहाँ पे ये लोग जैसे ये leftist लोग हैं तो हम एसा से विरोध करते आए हैं और ये विरोध करते रहेंगे और मैं कह दूँ कि ये RSS के पैरों के धूल के बराबर भी नहीं है ये जिस ही साब से हिंसा भड़काने वाली बाते करते हैं जैसे इनके ही मंच पे भाई साथ में खड़ा हो कर बोलता है कि हमें 15 मिंट दे दो हम 15 मिंट में सब तो य इनको आख खोलने की अब सकता है और खोल के आख देखिए तभी इन लोग को समझाएगा